हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज के टिप्स में मैं आपको सफेद बालों को जड़ से फिर से काला करने के लिए बहुत ही ज्यादा Effective Home Remedy बताने जा रही हूँ। इसके इस्तेमाल से आपके सफेद बाल जड़ से काले हो जाएँगे, साथ ही वो फिर वापस सफेद नहीं होंगे। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल बटन यानी घंटी को जरूर क्लिक कर ले। मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और आप आगे भी मेरे आने वाले नए वीडियोज को देख पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको कम उम्र में ही सफेद बालों की समस्या हो जाती है। इसके मुख्य कारण है अनिद्रा की शिकायत होना, यानी कि नींद पूरी ना होना, या फिर पेट की गड़बड़ी की वजह से सफेद बालों की समस्या हो जाती है। इसके अलावा शरीर में विटामिन की कमी की वजह से भी बाल सफेद होने लगते हैं। मैं जो नुस्खा बताने जा रही हूँ इसके लिए आपको चाहिए होगा अदरक। आपको अदरक लेना है और इसका रस निकाल लेना है आपको कद्दूकस करके या पीस करके। अदरक हमारे बालों के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है। आप अपनी आवश्यकता के अनुसार अदरक का रस लें। यह बालों की जड़ों को मजबूत बनाता है, साथ ही सफेद बालों को काला करने में मदद करता है। इसके अलावा ये बालों की लंबाई बढ़ाने में भी काफी मदद करता है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है शहद। आपको इसमें लगभग आधा चम्मच शहद मिक्स कर लेना है। इसे आपको तब तक मिक्स करना है जब तक ये शहद इसमें पूरी तरह से घुल जाए। ये बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है सफेद बालों को काला करने में, साथ ही यह बालों को सफेद होने से रोकता है, यानी कि आपके बाल दोबारा से फिर सफेद नहीं होंगे। अब इसका इस्तेमाल अपने बालों की जड़ों में लगा करके अच्छी तरह से पाँच से सात मिनट तक मसाज करें। मसाज करने के बाद इसे अपने बालों में आधे घंटे के लिए लगा कर रखें। इससे आपको बहुत ही ज्यादा फायदा होगा। इसका इस्तेमाल आप हफ्ते में दो से तीन बार करें। आपके सफेद बाल जड़ से काले हो जाएंगे, साथ ही आपके बालों की ग्रोथ भी होगी। इसके अलावा अपने खाने में ऐसी चीजें को शामिल करें जिसमें भरपूर मात्रा में आयरन मौजूद हो और प्रोटीन मौजूद हो। इसके अलावा आप भरपूर नींद लेने की कोशिश करें और साथ ही पेट साफ रखने की भी कोशिश करें। ये बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज इसे शेयर जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।